Hey guys welcome back to my YouTube channel. Friend मेरा नाम है अंकित। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ आप लोगों को बताने वाला हूँ। अगर आप एक नए यूट्यूबर हो, अगर आप नए क्रिएटर हो, तो आपको ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रेंड फ्रेंड आपको पता ही होगा कि अगर आपका मोनेटाइजेशन कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ पर से आपका एडसेंस में 10 डॉलर कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर से कुछ वेरिफिकेशन जो होते हैं एडसेंस अकाउंट में करने पड़ते हैं। अगर आपका वेरिफिकेशन सारा अच्छा से कंप्लीट हो जाएगा तभी यहाँ पर से आप यहाँ पर एडसेंस से आप पेमेंट ले पाओगे। ये आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड अब यहाँ पर होता क्या है कि अगर आपका 10 डॉलर कंप्लीट हो जाता है तो एडसेंस जो है आपका दो वेरिफिकेशन करता है। तो यहाँ पर एडसेंस जो है यहाँ पर आपको दो स्टेप में वेरिफिकेशन कंप्लीट करता है। यहाँ पर एक होता है आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन और एक होता है यहाँ पर आपका एड्रेस वेरिफिकेशन। यहाँ पर फ्रेंड आइडेंटिटी वेरिफिकेशन में आपको क्या करना पड़ता है, जैसे आपका यहाँ पर अपना पैन कार्ड देकर यहाँ पर से अपना आइडेंटिटी वेरिफिकेशन यानी कि आपका नाम जो है आपके एडसेंस अकाउंट में जो आपका जिस नाम से आपका एडसेंस अकाउंट क्रिएट किया गया है उसी एडसेंस अकाउंट के नाम से मतलब आपका कोई भी आइडेंटिटी यानी गवर्नमेंट आईडी प्रूफ का कोई एक कॉपी लगेगा। जैसे आप पैन कार्ड भी यहाँ पर आप दे सकते हो, वो ज़्यादा बेस्ट रहता है। तो फ्रेंड यहाँ पर वो करना पड़ता है। उसके बाद होता है क्या है कि यहाँ पर अब आपको यहाँ पर एड्रेस वेरिफिकेशन होता है। आपके एडसेंस अकाउंट में 10 डॉलर जैसे कंप्लीट होता था, उसके बाद यहाँ पर जो होता क्या था कि आपको यहाँ पर एक आ, आपको एक पिन भेजा जाता था आपके पोस्ट ऑफिस के थ्रू, जो आपका एड्रेस पे आपके घर पे पहुँचता था। और यहाँ पर से कुछ इस प्रकार होता था, मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड कुछ इस प्रकार होता था ये जो आपको पिन आता था और यहाँ पर से जो पिन के अंदर में जो नंबर होता था यानी कुछ जो इन्वेलप के अंदर में जो पिन दिया रहता था वो यहाँ पर आपको फिल करना पड़ता था। तो यहाँ पर बहुत लोगों का करते क्या थे, यहाँ पर बहुत फ्रेंड यहाँ पर ये क्या कर रहे थे कि यहाँ पर उनका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन जो होता था वो यहाँ पर से कभी कभी फ़ोटो अगर आपका यहाँ पर पहले ही बताया गया रहता था एडसेंस अकाउंट में कि आपको जो भी अगर अपना डॉक्यूमेंट्स का फ़ोटो देना है फ्रेंड तो वहाँ पर आपका जो डॉक्यूमेंट्स है उस पर फ्लैश नहीं आना चाहिए। जैसे कि बहुत लोग ऐसे होते हैं कि अपना पैन कार्ड को रख दिए नीचे और उसके बाद फ़ोटो वहाँ से क्लिक किए। होता क्या था कि आपका जो फ़ोटो है उस पर एक लाइट आ जाता था। जो यहाँ पर एडसेंस डायरेक्ट बताया गया है एडसेंस अकाउंट में कि अगर आपका डॉक्यूमेंट्स पे अगर ऐसा कुछ होता है तो हम आपका डॉक्यूमेंट्स को जो है यहाँ रिजेक्ट कर देंगे। तो होता क्या था कि बहुत लोग ऐसे अप्लाई कर दिए और उन लोग ध्यान नहीं देते थे, उनको लगता था कि ये जो है उनका कन्फर्म हो जाएगा। और यहाँ पर से जो पेमेंट है उस समय तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर बता दूँ कि अगर आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन में फ्रेंड यहाँ पर अगर आपका ये नहीं भी अगर अप्रूव होता है तो आपने अगर ध्यान नहीं दिया है, आपने यहाँ पर अप्लाई किया है और आपको तो लगता होगा कि यहाँ से अप्रूव हो जाएगा, और यहाँ पर होता क्या है कि आपका पेमेंट आने मतलब यानी कि आपके एडसेंस अकाउंट में पैसा आने में कोई दिक्कत नहीं होगा, वहाँ पर तो क्रिएट हो जाएगा पैसा आपके एडसेंस अकाउंट में जो भी आपका अर्निंग बनता है। पर यहाँ पर से जो आपका पेमेंट है वो रिलीज़ होने में प्रॉब्लम होगा, क्योंकि ये दोनों वेरिफिकेशन जो है आपका कंप्लीट होना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड। अगर ये आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं होगा तो बहुत लोग ये comment section में पहले पूछ रहे थे मेरे से, मैंने फर्स्ट पेमेंट वाला जो प्रॉब्लम हो रहा था वो वीडियोज़ में बहुत लोगों को समझाया था कि क्या क्या हो रहा है, पर यहाँ पर कुछ भाई लोग बोल रहे हैं कि ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, तो मैं उनको बता दिया कि यहाँ पर जो हो रहा है आप, आपका जो वेरिफिकेशन है जो एडसेंस के थ्रू होता है वो ज़रूर आपका जो है यहाँ पर कंफर्म नहीं हुआ होगा, आप ध्यान नहीं दिए होंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है फ्रेंड, चेक करनी पड़ेगी। तो फ्रेंड यहाँ पर घबराइए मत, अगर आपका पेमेंट रिलीज़ नहीं हुआ है तो यहाँ पर होगा क्या कि अगर आपका जो पैसा है वो वहाँ पर आपका एडसेंस अकाउंट में वहीं पर रहेगा, क्योंकि अगर जब तक आप अपना वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं करोगे तो वहाँ से पेमेंट जो है वो रिलीज़ नहीं होगा। तो अब क्या करना है कि आप कैसे चेक करोगे अगर आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन जो है, आपका वेरिफिकेशन जो एडसेंस में होता है वो यहाँ पर से अगर अप्रूव नहीं हुआ होगा वहाँ पर से, तो कैसे आप चेक करोगे और कैसे फिर से अप्रूव करोगे। तो चलिए तो चलिए कैसे करना है सारा कुछ बता। तो फ्रेंड यहाँ पर क्या करना है कि आपको अपने फ़ोन में आ जाना है, जहाँ पर आपको कोई भी ब्राउज़र में जहाँ पर से आप अपने एडसेंस अकाउंट को ऑपरेट करते हैं, जहाँ से आप अपने एडसेंस अकाउंट को चलाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर आने के बाद आपको जैसे ही पता होगा अब एडसेंस का एप्लीकेशन जो पहले आता था वो यहाँ पर अब आपको देखने को नहीं मिलता है। तो अब क्या करना है, अब आपको यहाँ पर अपने ब्राउज़र पर ओपन कर लेनी है। तो नॉर्मली सब कोई फ़ोन पे ही यूज़ करता है, तो मैं भी फ़ोन पे ही अपना एडसेंस अकाउंट को ऑपरेट करता हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कुछ ऐसा इंटरफेस आपको यहाँ पर आपको जो है आपका एडसेंस अकाउंट का देखने को मिल जाता है। अब आपको ऊपर में सबसे साइड में आपको देखने को मिलता है थ्री लाइंस। तो करना क्या फ्रेंड, उस पर सिंपली क्लिक करनी है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो देखो यहाँ पर आपको एक पेमेंट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। तो क्या करना है, इस पर सिंपली क्लिक करोगे तो जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर वेरिफिकेशन चेक का एक ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड यहाँ पर से आप समझ जाओ कि यहाँ पर पेमेंट्स वाला ऑप्शन में क्यों दिया गया, क्योंकि अगर आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं रहेगा तो यहाँ पर आपका पेमेंट नहीं मिलेगा। सिंपल सा बात है, यहाँ पर बताया गया है। जो भी कोई भी यहाँ पर कोई भी अगर समझदार आदमी रहेगा तो वो समझ जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो आप भी हो, ऐसा मत समझना कि मैं आपको मजाक कर रहा हूँ आपके साथ। तो यहाँ पर देख सकते हो वेरिफिकेशन चेक वाला जो ऑप्शन है, सिंपली हमें क्या करनी है, इस पर क्लिक कर देनी है। अब जैसे इस पर क्लिक करोगे तो अगर आपका जो वेरिफिकेशन है वो अगर कंप्लीट नहीं हुआ होगा तो यहाँ पर देखिए देख सकते हो आप आइडेंटिटी वेरिफिकेशन वाला यहाँ पर मेरा कंप्लीट है और एड्रेस वेरिफिकेशन जो है वो भी कंप्लीट है। तो यहाँ पर क्या करना है फ्रेंड, अगर आपका यहाँ पर से दोनों में से कोई एक भी अगर यहाँ पर से कंप्लीट नहीं होगा, डिक्लाइन कर दिया गया होगा, तो यहाँ पर से आपका पेमेंट जो है वो आपके अकाउंट में क्यों ना हो, आपके एडसेंस अकाउंट में 200, 300 या फिर 500, हज़ार डॉलर कितना भी क्यों ना हो, यहाँ पर से जो पेमेंट है वो रिलीज़ नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको वही करना है फ्रेंड कि आपका जो है बहुत ज़रूरी है अपना वेरिफिकेशन चेक कर लीजिए अगर आपका पेमेंट रिलीज़ नहीं हो रहा है तो। तो अब यहाँ पर से वेरिफिकेशन चेक करने के बाद यहाँ पर से फिर से आप अप्लाई कर पाओगे। अप्लाई करने के बाद यहाँ पर से आपका अगर कंप्लीट हो जाता है नेक्स्ट मंथ का 21 तारीख को यहाँ से आपका पेमेंट जो है वो रिलीज़ हो जाएगा और आपके अकाउंट में विद इन ए वीक वो क्रेडिट हो जाएगा। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखकर आपको जरूर अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हमारे साथ चैनल पर जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बटन को जरूर हिट कीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि हमारे वीडियोस का लेटेस्ट अपडेट आपको हमेशा मिलता रहे और मैं आपके लिए ऐसे ऐसे वीडियोस लाता रहूँ। Thank you.